फर्स्ट नव प्रस्ट है कि प्रिष्टिये आवेस घनत्व से आप क्या समझते हैं इसका मात्रक लिखें तो सबसे पहले देखेंगे कि प्रती एकांग छेत्रफल पर उपस्तित आवेस को ही प्रिष्टिये आवेस घनत्व कहते हैं इसे सीगमा से सुचित करते हैं और इसका जो मात्रक होता है कुलम प्रती मीटारे स्कॉयर होता है काफी मत्तपूर्ण इसका मात्रक जरूरी याद रखे का क्योंकि ये objective questions में भी पूछा जाता है तो आप असानी से लिख पाएंगे कि प्रती एकांग छेत्रपल पर उपस्तित आवेस को ही प्रिष्टी आवेस घनत्वा कहते हैं जिसे हम लोग सीगमा से स्वुचित करते हैं और इसका जो मात्रक होता है कुलम मीटारे स्कॉयर हम लोग जानते हैं कि जो छेत्रपल होता है उसे स्कॉयरे मापते हैं तो वहीं क्यूँ इसका कुलम हो गया होंगे कि 80 होता है और जो यहाँ पे A² है तो T L के पावर माइनस 2 यहाँ पे आसानी से आप याद कर सकते हैं तो यहाँ पे देखेंगे दूसरना प्रस्णि कि गौस के नियाम को लिखें सभी प्रस्णि को आप एक कॉंपी कर ना छुटे गौस के नियाम को लिखें तो इसे भी हम लोग बिलकुल ही आसानी से समझेंगे किसी बंद प्रिष्ट से होकर गुजरने वाला कुल बिधूतिय फ्लस्क का मान उस प्रिष्ट के घेरे गाई कुल आवेस का एक बाटा एपसलान नाट गुना होता है तो क्या हम समझें हैं कि किसी बंद प्रिष्ट से होकर गुजरने वाला कुल बिधूतिय फ्लस्क का मान उस प्रिष्ट के घेरे गए कुल आवेस का एक बाटा एपसलान नाट गुना होता है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं phi e बराबर हो जाएगा q इंटू एक बटा epsilon not जो epsilon not होता है वह मुक्त अकास की विदूत सीरता होता है बिल्कुल ही असानी से लिखा गया है तकि इस वीडियो को एक से दो बार भी अच्छे से देख लेते हैं तो आपको पूर्था याद हो जाएगा और ये जो प्रस्णा आप देख रहे हैं कि अवेश के अध्यारोपन से आप क्या समझते हैं काफी महत्पूम प्रस्णे दोस्तों कि अवेश के अध्यारोपन से आप क्या समझते हैं तो जब बहुत से अवेस दिये गए हो तब किसी एक अवेस पर लगने वाला बल अन्य अवेसों के द्वरा लगाए गए कुल बल के सदिस योग के बराबर होता है यहाँ पे इस चित्र को आप बना भी सकते हैं और नहीं भी बना सकते हैं और यहाँ पे इसे आप जरूर तक यानि कि अनंद तक इसका हो जाएगा दोस्तों तो यहाँ पर वहीं यहाँ पर लिखा गया है कि जब बहुत से अवेस दिये गए हो तब किसी एक अवेस पर लगने वाला बल अन्य अवेसों के दोरा लगाए गए कूल बल के सदिस योग के बराबर होता है तो वहीं साइस समझेंगे दोस्तों तो चलिए नेक्ष्ण परस्ण को देखते हैं और यहाँ पर परस्ण आप देख रहे हैं कि विधुत चुमबकिये प्रेनर से आप क्या समझते हैं तो काफी महत्पूर परस्ण है दोस्तों कि विधुत चुमबकिये प्रेनर से आप क्या समझते ह जब किसी कुंडली और चुमबा के बीच अपयक्छिक गति होती है तो कुंडली में एक बिधुत वाहक बल उत्पन हो जाता है जिससे परिपत में धारा बहने लगती है और ऐसी धारा को प्रेडी धारा और इस घाटना को ही बिधुत चुमबा के प्रेनर कहते हैं तो एक बार फीर से इसे रिकॉल करना चाहते हैं ताकि आपको पूर्था याद हो जाए एक बार में ही जब किसी कुंडली और चुंबा के बीच अपेक्षिक जब गती होती है तो कुंडली में एक विदुतवाहक वल उत्पन हो जाता है जिससे परिपत में धारा बहने लगती है और ऐसी धारा को प्रेरित धारा और इस जो घाटना घारती है उसे ही बिदुतवाकिये प्रेराण कहते हैं बिल्कुल ही असानी से समझते चलेंगे ताकि बूर्ड इग्जा में इससे बाहर तो आएगा नहीं और यहाँ पर निमेरिकल सवाल है कि 10 माइक्रो फाराड धारता वाले संधारित्र को 5 बोल्ड तक अवेसित किया जाए तो उस पर अवेस क्या होगा यानि कि Q का मान पुछा है तो C बराबर 10 माइक्रो फाराड और B बराबर दिया गया है 5 बोल्ड और Q बराबर वाट तो चुकि Q बराबर होता है C भी तो Q बराबर C भी पर हम जब इसे रखेंगे इसका मान तो 10 माइक्रो गुने 5 यहाँ पे मात्रक को नहीं लिखा गया है यानि कि जो यहाँ पे मू दर्स आए गया है इसका मान 10 के पार मानस 6 होता है तो याद रखेगा माइक्रो का मान 10 के इसका राइट एंसर हो जेगा या इसे हम लिख सकते हैं हम्लें टूंटने-10 के पार मांडस 5 कुलम किव्योंकर का मात्रव कुलम होता है दोस्तों यहाँ पे 50 कुल गूंट juicy भी लिख सकते थे 6 और जो दॉससे 1,0 ँग्तों को मांडस 5 की पार यहाँ दू creep को आपथ attended 한 LOT को बिल्कुल ही क्लियर कर दिये जएगा प्रिख्छा से पहले दोस्तो प्रेंडिक परति घात क्या है इसका मात्रक तथा वीमा लिखे काफी भी भीवी परसने दोस्तो कि परतिवर्थी धारा परिपत में जब कुंडली लगी रहती है तो उसके परति रोधitet को प्रेंडिक प सुत्र होता है MLA square T के पार मानस 3 A के पार मानस 2 होता है इसका बीमिय सुत्र याद रखेगा दोस्तों ये objective के लिए जरूर याद रखेगा objective के लिए मातरक और इसका बीमिय सुत्र तियाँ पर subjective में है कि पर्तिवर्ती धारा परिपत में जब कुंडली लगी रहती है तो उसके पर्तिरोध को ही प्रेणिक पर्तिघात कहते हैं जिसे हम लग XL से सुचित करते हैं और इसका जो मातरक होता है ओम होता है और इसका बीमिय सुत्र MLA square T के पार मानस 3 A के पार मानस 2 होता है मित करते हैं आपको सेशन अची लग रही होंगी तो एक लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तों और इस वीडियो को अधिक से अधिक जरूर सेयर करने का प्रयास कीज़ेगा अपने दोस्तों के पास क्योंकि कम समय में ज़्यादा कैसे सब्द जरूर लिखेगा है इसे पाधा क्या चलता है कि जो भी सिख्चाक कमपी कुचे करते हैं तो इसे आकरसित हो जाते हैं दोस्तों तो यह निम्न उप्योग जरूर लिखेगा ऐसा नहीं कि इसका उप्योग चिकित्साफ च्चेत्रों में किया जाता है तो यहां सभी लिख सकते हैं लेकिन ये लिखने से ये फायदा रहता है कि आपको full में full आंक मिल जाएगा और इसका उपयोग भी पूर्टा अगर लिखते हैं तो भी मिलेगा ऐसा कुछ नहीं कि कर जाएगा लेकिन थोरा सा अकॉरसित होते हैं तो दो में दो वह 100% भी दे सकते हैं तो साइकोट्रोन के निम्र उपयोग होते हैं अगर 4 यहां पर बताया गया है या 3 तो आप 2 भी लिख दे हैं बोड इकजा में तो आपको full आंक मिल जाएगे तो इसका उपयोग चिकित्सा के छेत्रों में रेडियो सक्रिये पदार्थ उत्पन करने में किया जाता है साइकोट्रोन का उपयोग और इसका उपयोग आयान को जोर कर ठोस की गुणवाता बढ़ाने में भी साइकोट्रोन का उपयोग किया जाता है और यहाँ पे है कि इसका उप्योग धनावेशित करण को त्वारित कर उर्जा प्राप्त करने में होता है जिसका उप्योग नभीकिय रियक्टर के रूप में भी इसका उप्योग किया जाता है दोस्तों तो बिल्कुल यह असाइन्स समझेंगे और यहाँ पे नेखन परस्ट में देखेंगे कि यह परस्ट तो अबजेक्टिव में तो 100% आता है कि व्योष्टर का नियम होता है तो में बराबर 10 IP यह अबजेक्टिव में 100% रहने वाले हैं इस साल तो यहाँ पे दूर नंबर में है कि परदर्सी माध्यम के लिए ध्रूर कोर की असपर सजाया अपवर्तनांग के बराबर होता है जिसे ही व्योष्टर का नियम कहते हैं अगर आप परिभासा नहीं लिखते हैं अगर यहाँ पे आप लिखते हैं यह म्यू अपवर्तनांग है और 10 IP यह परदर्सी माध्यम का ध्रूर कोर की असपर्स जाया है अगर इतना भी लिखते हैं और यह समिकरान भी लिखते हैं तो आपको दो नंबर मिल जाएंगे दोस्तो तो परिभासा के साथ जरूर लिखने का प्रयास किजेगा इसे लोगों को डाउट न रहे तो परदर्सी माध्यम के लिए ध्रूर कोर की असपर्स जाया अपवर्तनांग के बराबर होता है जिसे भी उश्टर का नियाव काते हैं मियू बराबर 10 IP और यहाँ पर जो प्रस्ण है कि क्रांतिक कोर क्या है पूर्ण आंतरिक परवर्तन के दो सर्थों को लिखें तो 90 डिग्री अपवर्तन कोर के संगत आपतन कोर को ही क्रांतिक कोर कहते हैं तो इसे अभी के अभी आपको याद हो गया होगा कि 90 डिग्री अपवर्तन कोर के संगत आपतन कोर को ही क्रांतिक कोर कहते हैं और पूर्ण आंतिक प्रवर्तन के दो निम्न सर्थव होते हैं यह वाला सब्द तक जरूर लिखेगा पहला आपतन कौण का मान करांथ क्रांथिक कौण से बरा होता है और दूसरा है प्रकास की किरन को सगन माध्यम से बिरल माध्यम में जाना चाहिए तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा तो चलिए नेक्षण प्रस्ट में देखते हैं और यह जो प्रस्ट आप देख रहें स्क्रीन पर काफी भी यह प्रस्ट है कि प्रकास के बेती करण के लिए आवस्यक सर्तों को लिखें तो सबसे पहले हम बताए हैं कि निम्न वालत तो जरूर को सर्तनीम्न होते हैं ये बाला सब्सट जरूर लिखेगा स्टार्ट करने से फ़ए ठीक परकास को करा सम्मंद श्रोत के रूप में होना चाहिए दोनों सीलिटों के बीच की दूरी कम होने चाहिए यानि कि इसकी क्या समंद यार्निकी दो सिलिटों के बीच की होती है और उसकी तरंग धेर या लेमडा वह समान होना चाहिए या निकि बराबर होना चाहिए दोस्तों और प्रकास रोतों को संक्रा या पतला होना चाहिए यानिकि प्रकास रोत जो होती है उसे संक्रा या पतला होना चाहिए तो यहां पे आप तीन भी लिखते हैं सर्त य जीगा इसे पाता चलेगा कि बोड़ एक्जाम में आप अच्छे से लिख कर आएगा और यहां प्रशने की नाभीकिये बल के दो गुणों को लिखें काफी मातुम प्रशने दोस्तों कि नाभीकिये बल के दो गुण निम्न होते हैं तो सबसे पहले यह तो लिखना जरूरी ह तो नाभीकिये बल के दो गुण निम्न होते हैं पहला यह एक सनरक्षित बल है ठीक यह प्रकृति में सबसे मजबूत बल है यही होता है नाभीकिये बल और यह सिर्फ अकरसन बल ही दरसाता है यानि कि एक वस्तु यहां है और एक वस्तु यहां है इसके बीच यह नाभीक क्रमबर्ण नियम का पाला नहीं करता है यह जो नंभीक्यबल होता है cin уз ब mythic नियम का पाला नहीं करता है अगर आप दो बोड इकजा में अगर दो गोंड पूछा गया है तो दो ही गोंड लिखे तो ऐसा नहीं कि तीन लिखेँजिया जादा मार्क्स मिल जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं होता है बोड इक जामें दो पुछा गया है तो दो ही उतर दें यहां पे आप दो को अच्छे से किसी दो को याद जरूर कर लेजेगा तीन तो जरूर याद कर जाएगा क्योंकि दो आप आसाइन से लिख सकते हैं ठीक तो य रेजर का भी उपयोग किया जाता है और इसका उपयोग संचार बेवास्था में भी रेजर का उपयोग करते हैं और इसका जो उपयोग होता है रेजर का या इंडिस्ट्री में किया जाता है इंडस्ट्री यानिकि बड़े-बड़े जो कमपनियां होती है यानिकि बड़े बारे जो जगह इंडस्ट्री होती है उसमें रेजर का उपियोग किया जाता है और इसका उपियोग जो रेजर का उपियोग बेज्ञानिक बीवर्तन क्या है तीन होता है परकास का बीवर्तन ब्यतिकरन और धुरुवर्ण तो धुरुवर्ण और ब्यतिकरन और बीवर्तन में से 100% कोई एक आपके बोड़ इक्जा में रहेगा तो इस वीडियो में हम लोग बीवर्तन को देखेंगे नेक्स्ट विडियो में दोनों को देख लेंगे तो 5 सेट होने वाले हैं इस स्रीज में तो 5 सेट को अच्छे से त्यारी कर लेते हैं तो बोड़ी जा में इसे बाहर एक भी प्रश्ण तर नहीं चुटाया लॉंग कोशन्स हो या अबजेक्टिव कोशन्स हो जब किसी तिक्षिक किनारों से होकर परकास गुजरता है तो आंसिक रूप से मूर जाने की किरिया को ही परकास कभी वरतन करते हैं आप से एक बार में भी याद हो गया होगा जब किसी तिक्षिक किनारों से होकर परकास गुजरता है तो आंसिक रूप से मूर जाने की परकिरिया को ही परकास का भी वर्दन करते हैं उम्मिद करते हैं आपको सेशन अच्छी लेग रहे होंगी तो इसे सियर एक बार जरूर की जगा दोस्तो अपने दोस्तिक पास की कि कम समय में ज़्यादा एचीव कैसे करते हैं हमारे ही वीडियो से आप कर सकते हैं कम समय में ज़्यादा एचीव ये हमारा 100% दावा है दोस्तो और यहाँ प्रस्ने की आईनिकरन उर्जा से आप क्या समझते हैं आईनिकरन उर्जा किसे कहते हैं किसी परमारू के एक इलेक्ट्रोन को अलग करने के लिए आवस्यक जो उर्जा होता है वह परमारू की आईनिकरन उर्जा कहलाता है बिल्कुल ही आसानी से लिखा गया है ताकि आप एक से दो बार भी इस वीडियो को अच्छे से देख लेते हैं तो आपको पूर्था याद हो जाएगा कि किसी परमारू से एक इलेक्ट्रोन को अलग करने के लिए आवस्यक जो उर्जा होती है परमारू की यहीं उर्जा आईनिकरन उर्जा कहलाता है दोस्तो नेक्ष्ट प्रस्ण की परवैदुत पदार्थ की से कहते हैं तो वैसे पदार्थ जिससे बीदुधारा का परवाह नहीं हो सकता है तो ऐसे पदार्थ को परवैदुत पदार्थ करते हैं एक बार मैं समझेंगे कि वैसे पदार्थ जिससे बीदुधारा का परवाह नहीं होता है याद रखेगा ये और परिभासा लिख देते हैं तो भी आपको फूल अंक मिल जाएगा और इतना भी लिख देते हैं तो इसे भी कोई दिकत नहीं है आपको दो में दो अंक मिल जाएगा और यहाँ परस्णे कि किसी उच बोल्टता सपलाई का आनसिक परतिरोद बहुत अधिक होना चाहिए क्यूँ काफी महत्पूर्ण परशने दोस्तों कि किसी उच बोल्टता सप्लाई का आंसिक परतिरोध बहुत उच होना चाहिए क्यूं तो यदि उच बोल्टता स्रोत का आंत्रिक परतिरोध कम होगा तो लगुपाथित अवस्ता में स्रोत से बहुत अधिक धारा परवाहित होती है और यह अत्यादिक धारा सुरख्चा की सभी सीमाओं को पार कर जाती है जिससे उच बोड़ता सुरोथ छतीग्रस्थ हो जाता है आपको एक बार में नहीं समझ में आये होगा उमेद करते हैं तो आपको फीर से समझाने का प्रयास करते हैं जो कि आपको 100% समाज में भी आ जाए तो यदि उच बोल्टता सुरोत का आंत्रिक परतिरोध अगर कौम होगा तो लगुपतित आवास्ता में सुरोत से बहुत अधिकधारा प्रवाहित होती है ठीक यह अत्याधिकधारा सुरक्षा की सभी सिमाओं को पार कर जाती है जिससे उच बोल्टता सुरोत छति ग्रस्त हो जाता है तो इतना लिख देते हैं तो आपको पूर्टा अंक मिल जाएगा इसलिए हम कह सकते हैं किसी उच बोल्टता सप्लाई का आंत्रिक परतिरोध बहुत अधिक होना चाहिए यानि कि बहुत उच होना चाहिए दोस्तो तो चले नेक्स टम प्रस्ट मों देखते हैं और यहाँ पे प्रस्ट है कि रदर फोड के दो परमारू मडल को लिखें तो सबसे पहले लिखना चाहेंगे कि रादर फोर्ड के दो परमारु मडल नीमन है ये वाला तो सब्द जरूर रिखिएगा दोस्तों कि रादरкимиड के दो परमारु मडल नीमन है तो ये वाला याद रखेगा नाभी की तरिजा अबजिक्टिम में पूछता है कि परमारू का अधिक्ता द्रबिमान वा समस्त धनावेश एक अतियंत सुक्ष में भाग में संचीत रहता है जिसे ही नाभी कहते हैं ये पहला हो गया और दूसरा परिकर्मा करते समय इलेक्ट्रोन की संख्या नाभीक में उपस्तित धनावेश के बराबर होता है तो अता हम कहा सकते हैं कि परमारू जो होता है वह उदासीन होता है इतना लिख देते हैं तो आपको पूर्था अंक में जाएगा और यहाँ पर प्रस्ने अठाना प्रस्ने कि बिधूतिय फ्लस्क क्या है इसका मात्रक क्या होता है तो बिधूतिय छेत्र में खीची गई बल रेखाओ को ही बिधूतिय फ्लस्क क कहते हैं और इसका जो ESI मात्रक होता है न्यूटर, मीटर, स्क्वाइर, प्रती, खुलाम होता है और इसका जो भीमिय सुत्र होता है MLQ, ML के पावर 3, T के पावर मानस 3 और A के पावर मानस 1 होता है इसका भीमिय सुत्र, भीमिय सुत्र को ज़रूर याद रखें और इसके मात्रक को भी क्योंकि मात्रक और विमिय सुत्र से objective किलियर हो जाएगा और यहाँ पे है तो यहाँ पे subjective भी किलियर हो जाएगा दो नमबर मिल जाएगा तो विदू चेत्र में खीची गए बल रिखाओ को ही विदूत्य फ्लस कहते हैं और जो मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्कर प्रतिकुलाम होता है और विमिय सुत्र अमल के पावर मानस तीन और तीक के पावर मानस तीन और एक पावर मानस वन होता है और यह जो प्रस्ण हैं यहाँ पे देखेंगे कि दिखपात का कोंड क्या है नमन कोंड भी पुछता है तो उसे अगले वीडियो में देख लेंगे तो इस वीडियो में दिखपात का कोंड क्या है इसे भी देख लेंगे तो पृतिवी के किसी अस्थान पर चुम्बकिय या मियोतर और भायतुक भौतिक या मियोतर के बीच बने कोन को ही दिखपात का कोन कहते हैं पिल्कुल ही आसाई से समझ पाएंगे दूस्तों कि प्रिथिभी के किसी अस्थान पर चुम्बक्य या मियोतर और भौति की या मियोतर के बीच जो कोड़ बनता है उसे ही दिखपात का कोड़ कहते हैं इतना लिखते हैं तो आपको फूल अंक मिलेंगे और यहां पर परस्ण दीशा को बदल लेती है तो उसे ही परत्वर्ती धारा कहते हैं और इसका जो आयाम होती है परत्वर्ती धारा का वह नियत रहती है यानि की नियत कहने का अर्थ है वह नहीं बदलती है तो दोस्तों इस प्रकार से इस सेसन को यहीं पर खत्म करते हैं ठीक अगर यह सेसन थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो इसे लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तो और चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर किज़ेगा दोस्तो क्यूंकि इसी पर तरह से मत्तपूर सेजन आते रहेंगे ताकि वोडिक जामे इसे बाहर एक भी प्रशनतर न रहे न चुटे आपसे यहीं हमार पूर्थब विश्वास है दोस्तो तो इसे सेयर जरूर कीज़ेगा दोस्तो के पास तो मिलते हैं नेक्स्ट वड़े में नई उमीदे का सांथ तो हसते रहें और मुस्कराते रहें और अपनी तेयारी को मजबूत करते रहें तो आज की इतना ही थैंक यू